Hello children. In this video we will discuss about expanded form, short form and place value. First topic है हमारा expanded form. Expanded form is the way of writing a number according to their place value. Expanded form number को लिखने का एक तरीका होता है जहां उन्हें उनकी प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। एग्जाम्पल वन, यहाँ लिखा हुआ है four six three seven five, forty six thousand three hundred seventy five. अब हम इसकी एक्सपांडेड फॉर्म बनाते हैं। एक्सपांडेड फॉर्म बनाने के लिए हम सबसे पहले इसका फर्स्ट डिजिट लेते हैं। इसका फर्स्ट डिजिट क्या है? फोर, तो हम यहाँ फोर लिख देते हैं। अब फोर के पीछे हम डिजिट काउंट करते हैं, कितने डिजिट आ रहे हैं, तो काउंट करते हैं one two three four, four digit आ रहे हैं, तो हम इसके पीछे फोर ज़ीरो पुट कर देते हैं। फिर हम प्लस का साइन लगाते हैं। नेक्स्ट डिजिट क्या है हमारा? सिक्स, तो हम यहाँ सिक्स लिख देते हैं। सिक्स के पीछे हम डिजिट काउंट करते हैं, कितने डिजिट आ रहे हैं? वन टू थ्री, तो हम यहाँ थ्री ज़ीरो पुट कर देते हैं। फिर हम वापस प्लस का साइन लगाते हैं। नेक्स्ट डिजिट है हमारा थ्री, तो हम यहाँ थ्री लिख देते हैं। थ्री के पीछे कितने डिजिट आ रहे हैं? वन टू, तो हम यहाँ टू ज़ीरो पुट कर देते हैं। फिर प्लस का साइन लगाएंगे लगाएंगे। फिर नेक्स्ट डिजिट है हमारा सेवन, तो हम यहाँ सेवन लिखेंगे। सेवन के पीछे कितने डिजिट आ रहे हैं? ओनली वन डिजिट आ रहा है, तो हम ओनली वन ज़ीरो पुट करेंगे। फिर हम प्लस का साइन लगाएंगे और लास्ट डिजिट है हमारा फाइव, तो हम यहाँ फाइव लिखेंगे। फाइव के पीछे कोई डिजिट नहीं आ रहा है, इसलिए हम यहाँ कोई ज़ीरो नहीं लगाएंगे। तो forty six thousand three hundred seventy five की ये एक्सपांडेड फॉर्म बनी है। नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं हम two lakh four hundred sixty eight. अब हम इसकी एक्सपांडेड फॉर्म बनाएंगे। सबसे पहले हम इसका फर्स्ट डिजिट लेंगे। इसका फर्स्ट डिजिट है टू, तो हम यहाँ टू लिखेंगे। टू के पीछे डिजिट काउंट करते हैं, कितने डिजिट आ रहे हैं, तो one two three four five, five digit आ रहे हैं, तो हम फाइव ज़ीरो पुट करेंगे। One two three four five. फिर हम प्लस का साइन लगाएंगे। अब नेक्स्ट टर्म क्या है हमारी? नेक्स्ट नंबर है ज़ीरो, तो हम यहाँ ज़ीरो लिखेंगे। फिर प्लस का साइन लगाएंगे। फिर वापस अगली टर्म ज़ीरो, तो यहाँ ज़ीरो लिखेंगे। फिर प्लस का साइन लगाएंगे। फिर अगला नंबर है हमारा फोर, तो हम यहाँ फोर लिखेंगे।
और फोर के पीछे डिजिट काउंट करेंगे। कितने डिजिट आ रहे हैं फोर के पीछे? वन टू, तो हम यहाँ टू ज़ीरो पुट कर देंगे। फिर हम प्लस का साइन लगाएंगे। नेक्स्ट डिजिट है हमारा सिक्स, तो हम यहाँ सिक्स लिखेंगे। और सिक्स के पीछे कितने डिजिट आ रहे हैं? वन डिजिट आ रहा है, तो हम यहाँ एक ज़ीरो पुट करेंगे। और लास्ट डिजिट है हमारा एट, तो हम यहाँ प्लस करके एट लिखेंगे। इस तरीके से एक्सपांडेड फॉर्म समझी जाती है। अगला टॉपिक है हमारा शॉर्ट फॉर्म। शॉर्ट फॉर्म क्या होता है? Short form of numbers is a way of writing numbers using digits. Short form numbers को लिखने का वो तरीका होता है जहां नंबर्स को उनके डिजिट्स के अकॉर्डिंग लिखा जाता है। उनकी प्लेस वैल्यू से हम उनके डिजिट्स बनाते हैं। एग्जाम्पल वन, यहाँ लिखा हुआ है टू और टू के पीछे ज़ीरो है, one two three four five, तो ये है टू लाख, ये है नाइन्टी थाउजेंड, ये है थ्री थाउजेंड, ये है टू हंड्रेड, ये है फोर्टी और ये है सिक्स। शॉर्ट फॉर्म हम बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका लास्ट डिजिट लेते हैं, यानी कि जो यूनिट पे प्लेस है, तो इसका यूनिट डिजिट क्या है? सिक्स, तो हम यहाँ सिक्स पुट कर देते हैं। फिर हम ऐसा नंबर लेते हैं जो टेंस हो, यानी कि जिसके पीछे एक ज़ीरो आता हो और जो दो डिजिट्स को कंटेन करता हो, तो ऐसा डिजिट क्या है? फोर्टी, और फोर्टी का फर्स्ट डिजिट फोर, तो हम यहाँ फोर लिखेंगे। फिर हम ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे दो ज़ीरो आती हो, तो ऐसा नंबर है टू हंड्रेड। टू हंड्रेड का फर्स्ट डिजिट क्या है? टू, तो हम यहाँ टू लिखेंगे। फिर नेक्स्ट हम ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे अब थ्री ज़ीरो आती हो, यानी कि जो थाउजेंड पे प्लेस हो, तो यहाँ हमें थ्री थाउजेंड ऐसा नंबर दिख रहा है और उसका फर्स्ट डिजिट थ्री है, तो हम यहाँ थ्री लिखेंगे। फिर हम ऐसा डिजिट ढूंढेंगे जो फोर ज़ीरो रखता हो। अब फोर ज़ीरो यहाँ किसके पास है? नाइन्टी थाउजेंड, इसके पीछे नाइन के पीछे फोर ज़ीरो आ रही है, तो हम इसका नाइन यहाँ लिखेंगे। और फिर हम ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे फाइव ज़ीरो आती हो, तो ऐसा नंबर यहाँ ये है और इसका फर्स्ट डिजिट टू है, तो हम यहाँ टू लिखेंगे। तो इनकी शॉर्ट फॉर्म ये बनेगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल अब हम देखते हैं। यहाँ ये लिखा हुआ है ninety thousand plus eight thousand plus two hundred plus one. सबसे पहले हम यूनिट डिजिट से लिखना स्टार्ट करते हैं, तो इसका unit digit single digit number लेंगे। सिंगल डिजिट नंबर यहाँ वन है, तो हम यहाँ वन लिख देंगे। फिर हम ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे एक ज़ीरो आती हो, पर ऐसा यहाँ कोई नंबर हमें नहीं दिख रहा है, इसलिए हम यहाँ ज़ीरो पुट कर देंगे। फिर ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे दो ज़ीरो आती हो, तो ऐसा यहाँ नंबर है टू, टू के पीछे दो ज़ीरो आ रही है, तो हम यहाँ टू लिख देंगे।
फिर ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे थ्री ज़ीरो आती हो, तो ऐसा नंबर एट है, इसलिए हम यहाँ एट लिख देंगे। और ऐसा नंबर ढूंढेंगे जिसके पीछे फोर ज़ीरो आती हो, तो ऐसा नंबर यहाँ नाइन है, नाइन के पीछे फोर ज़ीरो आ रहा है, तो हम यहाँ नाइन लिख देंगे। तो ये इसकी शॉर्ट फॉर्म बन जाएगी। अगला टॉपिक है हमारा प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू में किसी नंबर में किसी एक पर्टिकुलर नंबर की प्लेस वैल्यू निकाली जाती है। जैसे यहाँ लिखा हुआ है four lakh thirty seven thousand nine hundred sixty five. यहाँ मैंने नाइन पे सर्कल किया है, इसका मतलब ये है कि हमें नाइन की प्लेस वैल्यू निकालनी है। जब हमें नाइन की प्लेस वैल्यू निकालनी है तो हम यहाँ नाइन लिखेंगे। नाइन लिखने के बाद हम ये देखेंगे कि नाइन के पीछे कितने डिजिट्स आ रहे हैं। तो यहाँ नाइन के पीछे दो डिजिट आ रहे हैं, वन टू, दो डिजिट आ रहे हैं, इसलिए हम यहाँ दो ज़ीरो पुट कर देंगे। तो नाइन हंड्रेड जो है वो four lakh thirty seven thousand nine hundred sixty five में नाइन की प्लेस वैल्यू है। अगला example seventy thousand eight hundred thirty four, seventy thousand eight hundred thirty four में जीरो पे सर्कल किया है, इसका मतलब जीरो की प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है। जीरो की प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है तो हम यहाँ जीरो लिखेंगे। अब जीरो के पीछे डिजिट काउंट करते हैं, one two three, three digit आ रहे हैं तो हम थ्री ज़ीरो और पुट कर देंगे। अब ज़ीरो के पीछे कितनी भी ज़ीरो लगाओ उसका मतलब ज़ीरो ही होता है, यानी ज़ीरो की प्लेस वैल्यू हमेशा ज़ीरो ही होती है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, two lakh forty four thousand six hundred eighty one. यहाँ टू पे सर्कल किया है, इसका मतलब हमें टू की प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है। तो टू की प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है तो हम यहाँ टू लिख देंगे। अब टू के पीछे डिजिट काउंट करेंगे, one two three four five, five digit आ रहे हैं तो हम फाइव ज़ीरो पुट कर देंगे, one two three four five. तो two lakh forty four thousand six hundred eighty one की ये प्लेस वैल्यू हो जाएगी। इस तरीके से सभी नंबर्स की हम प्लेस वैल्यू फाइंड कर सकते हैं।